हेलो दोस्तों, मैं हूं बजरंगी लाल, आप देख रहे हैं Bajrangi Lal UPPCL YouTube channel. दोपहर में दो मिनट की वीडियो बता बनाई थी मैंने, जिसमें आपको बताया था कि पश्चिमांचल की भी लिस्ट आ गई है और हाँ पश्चिमांचल की भी लिस्ट आ गई है और अगर इस लिस्ट का पीडीएफ आप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में नीचे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं, कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर दूंगा, वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। दूसरी बात ये कि आप लोग बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं, सर मुझे कहाँ ज्वाइनिंग लेनी है, कहाँ ज्वाइनिंग लेनी है, क्या करना है। तो मैं बता दूं कि हमारी वाली जो वैकेंसी थी 608 वाली वैकेंसी, उसमें एक सिस्टमेटिक ढंग से सारी चीज़ें चरणबद्ध तरीके से की गई थी और मैं वैसे ही एक्सेप्ट कर रहा था कि पहले डिस्कॉम, डिस्कॉम के बाद फिर जोन, जोन के बाद फिर सर्किल, सर्किल के बाद डिवीज़न और डिवीज़न के बाद फिर आपको सब स्टेशन अलाउट किया जाएगा। पर यहाँ पर एक चरण बीच का गैप कर दिया गया है, मतलब आप लोगों को वो लिस्ट नहीं भेज के इन्होंने डायरेक्ट किया किया है जोन लेवल से डायरेक्ट आपको डिवीज़न अलाउट कर दिया है, ठीक है। तो जो पूर्वांचल सॉरी पश्चिमांचल वाले जो हैं उनको डायरेक्ट डिवीज़न, मतलब आपका डिवीज़न को हिंदी में खंड कहते हैं, लेकिन जब आप पढ़े लिखे हैं और आप खंड, बहुत कम लोग खंड कहते हैं, बहुत कम। हालांकि लिखा पढ़त का जो काम होगा वो खंड विद्युत वितरण खंड के ही नाम से होगा, परंतु बोलचाल की भाषा में हमेशा कि आप कौन से डिवीज़न से हो, आप कौन से डिवीज़न में पोस्टेड हो, ऐसे यही बातें रहेंगी। तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग बार बार कमेंट कर रहे थे, मुझे कॉल कर रहे थे कि भैया ये बता दो, जैसे ये हैं, मैं यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेता हूँ, जैसे ये हैं कोई शिव बालक प्रजापति, ठीक है। शिव बालक प्रजापति को क्या है, U E U D D five और ये आगे लिखा है जी जेड बी। तो ये आप गौर से देखेंगे ना, ये यहाँ पर लिखा है, देखो ये ये यहाँ पर लिखा है जी जेड बी, ये गाज़ियाबाद की गाज़ियाबाद की शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। मतलब संक्षेप में गाज़ियाबाद को जी जेड बी, गाज़ियाबाद बहुत लंबा लिखा जाता है, इसीलिए क्या करते हैं शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं, ठीक है। तो गाज़ियाबाद में कई सारे डिवीज़न हैं, ई यू डी डी का फुल फॉर्म क्या है, ई यू टी डी क्या है, ये सब मैं बताऊंगा। अभी मेरे पास दूसरी पी डी एफ बिल्कुल बना ली है, उससे आपको बता दूंगा कि क्या कहाँ क्या है, ठीक है। पहले इन पीछे वाले का देख लो, ठीक है। E U D D D और ई यू टी डी ये सब क्या है, इन सबसे आप समझ जाएंगे, ठीक है। गाज़ियाबाद में कई सारे डिवीज़न हैं। गाज वैसे इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रिसिटी अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन डिवीज़न, मतलब ई यू डी डी। वैसे मैं इसकी पी डी एफ दिखाऊंगा पर यहाँ भी बता देता हूँ आपको। ई यू डी डी का मतलब है electricity urban distribution division. Urban मतलब शहरी, गाज़ियाबाद तो शहर है और उत्तर प्रदेश के टॉपेस्ट शहरों में से है, इसीलिए ई यू डी डी लिखा है यहाँ पर। और अगर रूरल में होते तब यहाँ पे क्या लिखा होता है, ई आर डी डी, ऐसे आ, मतलब ई आर नहीं लिखा होता है वहाँ, ई डी डी ही लिखा होता है डायरेक्ट, इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन डिवीज़न, जैसे जहाँ मैं पोस्टेड हूँ वहाँ लिखा है। अब देखो यहाँ पर गाज़ियाबाद के जो इर्द गिर्द के आसपास के होंगे वहीं लोनी भी है, पश्चिमांचल में एक एरिया है, एक जगह है लोनी, फिर उसके बाद मोदी नगर, लोनी, ये मुरादनगर है, ठीक है, फिर लोनी, इसमें भी कुछ कंफ्यूजन वाली चीज़ें हैं वो मैं बता दूँ। अब देखो यहाँ पर लिखा है E T D E T D का मतलब है इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन, मतलब ये जो भाई है ना इनको ट्रांसमिशन मिला है, इनको डायरेक्ट ट्रांसमिशन मिला है। ये ये जो भाई हैं अंकित कुमार भारती, चंद्रपाल इनके पिताजी का नाम है, इनको क्या मिला है, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन डिवीज़न गाजियाबाद। तो इनको, इनकी जो पोस्ट होगी 132 या 220 पे होगी, इन्हें ट्रांसमिशन अलाउड किया जाएगा। और आप पूछ रहे होंगे कि जाना कहाँ है, तो आपको जाना है खंड कार्यालय, ई मतलब डिवीज़न ऑफिस जाना है, वहाँ जाके ज्वाइनिंग लेनी है, ठीक है। इस की एक एक कॉपी निकलवा लें, जिस वाले पेज में आपका नाम हो वो ज़्यादा पैसे नहीं लगेंगे, सारे पेज की कॉपी निकलवा के और उसके बाद एक दूसरे से साथ ही आप कनेक्ट हो जाएंगे। कनेक्ट होके फिर आप अपने जहाँ जहाँ आपकी पोस्टेड है, पोस्टिंग है, तीन तीन चार चार लड़के, ये देखो जैसे ये चारों को लोनी मिला है, ठीक है, तो आप लोनी अपने अपने डिवीज़न पे पहुँच जाएँ। जैसे EDD first लोनी वाले एक भाई ये हैं, ये हैं, इन दोनों, ये दोनों EDD first में पहुँच जाएंगे सात, और जैसे एक ये हैं, एक ये हैं, ये दोनों EDD third Loni में पहुंच जाएंगे। अब देखो EDD ये मुरादनगर, मुरादनगर, इसमें जो सब आपको परेशान कर रहे होंगे वो सब बता देता हूँ। देखो ये सब गाजियाबाद, नोएडा, नोएडा, ये तो सब समझ में ही आ रहा होगा, Noida, greater Noida, GR का मतलब है ग्रेटर नोएडा। फिर देखो ये यहाँ पर है, ये तो मैंने बता ही दिया कि EUDD का मतलब क्या है। फिर यहाँ सब, सब नोएडा है, इधर नोएडा, सब नोएडा, इसमें कुछ कन्फ्यूजन वाली चीज़ें हैं। देखो जैसे यहाँ पर है, ये तीर के माध्यम से दिखा दूँ, ये देखो EDD five B S R, B S R का मतलब है बुलंदशहर, बुलंदशहर बहुत लंबा लिखा जाता है, ठीक है, इसीलिए इन्होंने BSR लिखा है। बुलंदशहर 5 में आपकी पोस्टिंग है। ये कौन भाई है, विश्वात्मा सिंह, विश्वमित्रा सिंह है, ठीक है, इनको क्या मिला है, इनको बुलंदशहर मिला है, ठीक है। फिर ये है EDD गढ़, इनको गढ़ मिला है। ऐसे ही देखो फिर यहाँ पर BSR है, BSR का मतलब वही मैंने अभी बताया बुलंदशहर। ये देखो हापुड़, ये यहाँ पर ये EDD ETD Hapur, Hapur मतलब हापुड़ उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला है। तो हापुड़ में इनको पोस्टिंग कहाँ मिली है, यहाँ गौर से देखना, यहाँ ETD है, मतलब ट्रांसमिशन में इनको पोस्टिंग मिली है, ना कि डिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है। फिर देखो ये दोनों बुलंदशहर, ये दोनों भाई बुलंदशहर हैं, और देखो ये डिवाई, ऐसे ये यहाँ डिवाई पश्चिमांचल वालों के लिए है, तो उनको आराम से पता लग भी जाएगा। देखो फिर यहाँ जहांगीराबाद, यहाँ जो भी शब्द मतलब टफ होंगे जो समझ में नहीं आ रहे हैं, बार बार फ़ोन कर रहे थे लोग। फिर देखो BSR का मतलब है बुलंदशहर, सिसैया भी वहाँ पे एक जगह है, खुर्जा एक जगह है, ठीक है, ये देख लो, ये है Baraut, Baghpat. M R T, M R T का मतलब है कंफ्यूज ना हो, MRT वालों ने पूछा था मुझसे प्रश्न कि भैया मुझे MRT मिलाया मैं क्या करूँ। MRT का मतलब है यहाँ मेरठ से, ठीक है, EDD Meerut, ये जो MRT यहाँ पे लिखा हुआ है इसका मतलब है मेरठ, मतलब आपको मेरठ मिला है, मेरठ का डिवीज़न इनको मिला है, मेरठ का डिवीज़न सेकंड, मेरठ का डिवीज़न सेकंड, इन्हें भी डिवीज़न सेकंड, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन मतलब आप उसमें हैं, डिवीज़न में है, या तो आपको कैश का काम दिया जाएगा या फिर आपको डिस्कनेक्शन करवाएंगे। फिर देखो ये MRT, MRT जहाँ भी है वहाँ मेरठ है, ठीक है। और देखो यहाँ जहाँ SRE लिखा हुआ है, यहाँ पे SRE Saharanpur है, ठीक।
देवबंद भी वहाँ पे एक जगह है। एस आर ई जहाँ पे, वहाँ पे सहारनपुर, देवबंद तो है ही, रामपुर, नागौर भी एक जगह है। हाँ, इनमें से एक भाई मेरे ही बिल्कुल निकट में पोस्टेड हैं, जो चंदौसी में हैं, EDD चंदौसी, चंदौसी में ही मेरी पोस्टिंग समझ लो। हाँ, ये ये जो है, अगर ये ये इस वीडियो को देख रहे हैं तो मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं। राजेश यादव, सुभाष यादव, ठीक है। ये मुरादाबाद है, एमबीडी का मतलब है EDD मुरादाबाद, EDD संभल, पश्चिमांचल के सारे ज़िले हैं। और एक और भाई हैं, ये हैं वीरपाल सिंह, इनको भी EDD चंदौसी मिला है। ये रामपुर है, संभल, संभल, बबराला, चंदौसी, ये भी, ये है रवि कुमार सिंह, नन्हे सिंह, EDD चंदौसी, इन्हें भी मिला है। ये चांदपुर है, बिजनौर है, नगीना, अमरोहा। तो अब तो बाकी सब यहाँ ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो कंफ्यूज हो रही हो, ठीक है। बाकी अब मैं ये दिखा देता हूँ आपको, जिसको लेकर आप परेशान थे कि किसकी क्या फुल फॉर्म होती है, ठीक है। वो वो वाला चार्ट भी इसमें दिखा देता हूँ। इस वीडियो को बनाने का यही उद्देश्य था यार, आप लोग बहुत परेशान थे, बार बार कमेंट कर रहे थे कि मुझे समझ नहीं आ रहा है, मुझे कहाँ जाना है। तो आपको जैसे ये शिवम गौंड भाई साहब हैं, ठीक है, कैटेगरी में छुपा क्या पता तो है ये सब, कोई पीडीएफ पहुँच गई। शिवम गौंड जो हैं, इनको EDD फर्स्ट गजरौला मिला है। EDD का मतलब होता है distribution division, electricity distribution division, विद्युत वितरण खंड। और टीडी होता है तो ट्रांसमिशन, ठीक है, पारेषण खंड, विद्युत पारेषण खंड। जब अगर आप में से कोई लोग डिप्लोमा किए होंगे तो वहाँ पे सेकेंड ईयर में एक बुक, बुक होती है विद्युत वितरण व पारेषण, ठीक है। तो अब मैं फुल फॉर्म दिखा देता हूँ कि बिजली ये फुल फॉर्म आपको आगे भी काम आएंगी, कौन कौन सी फुल फॉर्म, मतलब कौन कौन किसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म वाला चार्ट आप आपको दिखा देता हूँ, ये आपको आगे भविष्य में काम आएगा। हाँ तो देखो अब स्क्रीन पर होगा, हाँ ये देखो इसमें से जो अभी काम में आएंगी, जब आप ज्वाइन कर लेंगे उसके बाद बाकी चीज़ें काम में आएंगी। देखो सी चीफ इंजीनियर हाईडी लिखा आता है उस पर, तो देखो सी I T का मतलब है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, डिस्कॉम का मतलब होता है कि अब डिस्कॉम बटेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, ठीक है। फिर डीआरसी, अभी आपको डीआरसी वगैरह से कोई काम नहीं लेना है। डीसी, हाँ यहाँ डाटा सेंटर लिखा हुआ है डीसी का मतलब, लेकिन जब आप पोस्टेड हो जाएंगे तो वहाँ डीसी का मतलब होता है डिस्कनेक्शन, ठीक है। आ, उसके बाद देखो यहाँ पर ये ये है, ये है आपकी आपसे संबंधित तीन चार चीज़ें। देखो यहाँ पर लिखा है EDD, मैंने बताया इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन डिवीजन, और इसका हिंदी में कहें तो विद्युत वितरण खंड, विद्युत वितरण खंड, ठीक है। फिर देखो अगर ETD होता, मैं लिख दूँ यहाँ पर, अगर ETD होता, ETD होता तो उसका मतलब है विद्युत ट्रांसमिशन, सॉरी <laughs> हिंदी बोल रहा हूँ, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन डिवीजन, मतलब विद्युत पारेषण खंड, ठीक है। फिर देखो यहाँ पर लिखा है EUDD, ये लिखा है EUDD, इसका मतलब है इलेक्ट्रिसिटी अर्बन, मतलब आपकी पोस्टिंग शहर में ही होगी। जैसे बड़ा शहर जैसे मुरादाबाद है, बरेली है, बदायूं, बदायूं तो ग्रामीण में आता है टोटल, लखनऊ है, कानपुर है, ऐसे गाज़ियाबाद है, नोएडा है। फिर बाकी यहाँ पर ED का मतलब इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, जब आप पहुँच जाएंगे जॉब पे अपना बिल will देखा करेंगे तब वहाँ पे इसका मतलब। बाकी सारी चीज़ें इसमें, हाँ एमडी साहब मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं। वैसे बिल में जब आपने, आप देखने जाएँगे पोस्टेड हो जाएँगे, उसके बाद फिर मैं बता दूँगा, उसको लेकर अलग लेक्चर लेके आऊँगा, ठीक है। बाकी मुझे अभी यही समझाना था। हाँ ये दो तीन चीज़ें और समझ लो। ज़िले के जो सबसे सुपरिटेंडिंग अधिकारी होते हैं वो होते हैं सुपरिटेंडिंग इंजीनियर, ऐसी साहब जिनको बोलते हैं। बाकी इसमें और फुल फॉर्म लिखी नहीं है। टीडी का मतलब ट्रांसमिशन, टीडी का मतलब टेम्परेरी डिस्कनेक्शन। और ये तो सब आपको पता है UPPCL क्या है, तो Uttar Pradesh power corporation limited, M V N L Madhyanchal Vidyut Vitaran Nigam, P U V V N L तो पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, और PVVNL तो पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, और डी वी वी एन एल मतलब दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड। बाकी और भी कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, भाई मैं आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार हूँ। तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बताते रहना, बाकी मिलता रहूँगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो कैसी भी, तो आप वीडियो किसी भी वीडियो के कमेंट में बता देना, मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ, हर किसी के कमेंट का ध्यान देता हूँ और जवाब भी देता हूँ, अगर जवाब देने योग्य है तब। बाकी मिलता रहूँगा इसी प्रकार की और वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।